अगर कहीं मिल जाए यह पौधा तो झट से तोड़कर अपने पास रख लो। यह एक नहीं, कई बीमारियों की औषधि है। आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बता रही हूँ जो असाध्य से असाध्य रोगों को भी ठीक कर देता है। दोस्तों, यह पौधा है चिरचिटा का। आपने सुना होगा, शायद आपके घर के आसपास लगा होगा, आप इसे पहचान नहीं पा रहे होंगे दोस्तों। ज़्यादातर हम इसे जंगली घास फूस समझकर फेंक देते हैं, परंतु ये औषधियों का भंडार है। ध्यान से देखिए दोस्तों, इसकी पत्तियाँ, इसके बीज, इस पौधे की जड़ सब कुछ बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो यह चिरचिटा बोला जाता है दोस्तों हमारे यहाँ, बाकी कई जगह पर इसे अपामार्ग भी कहा जाता है। अपामार्ग लटजीरा कहते हैं और बहुत सी जगह पर इसे सिखरी भी कहा जाता है। भारत में सभी जगह पर यह पाया जाता है दोस्तों। खेतों में, सड़क के किनारे, मैदानी इलाकों में, हमारे घर के आसपास भी यह उगा रहता है। तो इस पौधे को शायद आपने देखा होगा, परंतु आप लोग पहचान नहीं पा रहे होंगे। घास फूस समझते हैं हम इसे। और इस, ये जो पौधा होता है दोस्तों, इसका बीज, इसकी पत्तियाँ, इसकी जड़ें सभी कुछ बहुत उपयोगी होती है। और कहीं से अगर हम गुजरते हैं ना दोस्तों, ये किनारे लगा रहता है, जो इसके बीज हमारे कपड़ों से चिपक जाते हैं और फिर ये फैलते जाते हैं और तेज़ी से यह लग जाता है ये पौधा। प्राचीन काल से ही ऋषि मुनि इसका प्रयोग करते आए हैं दोस्तों। बहुत सी दवाइयों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। बहुत सी बीमारियों को दूर करने में यह पौधा बहुत ही मददगार है। इसकी पत्तियाँ, इसके बीज, इसकी जड़ सब कुछ उपयोगी। आयुर्वेद में तो इसे बहुत ज़्यादा दवाइयों में प्रयोग किया जाता है, आयुर्वेदिक दवाइयों में। त्वचा के रोग में, दांत खाज खुजली में यदि इसकी पत्तियों के रस को निचोड़ कर लगा लिया जाए तो दांत खाज खुजली खत्म होती है। सांप के काटने पर, बिच्छू के काटने पर या बवासीर जैसी बीमारियों में चिरचिटा का प्रयोग किया जाता है। इसकी पत्तियों और बीजों को पीसकर यदि आप पेस्ट बनाकर बवासीर की जगह पर लगाते हैं तो बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। इसके बीजों को आप देख रहे हैं, छोटे-छोटे इसके बीज जो दिख रहे हैं को पीसकर आप काढ़ा बनाकर पीने से दोस्तों लीवर की समस्या दूर होती है और वजन कम करना चाहते हैं तब तो ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इसके बीजों को भून कर आप इसका चूर्ण बना लें, आधा चम्मच आप लें, तेज़ी से फैट बर्न होता है, तेज़ी से चर्बी को कम करता है। दांतों के दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसके पत्तों को उबाल लें, दो गिलास पानी में 10-12 इसके पत्ते डालकर अच्छा उबाल लें ताकि एक गिलास पानी बचे। और उस पानी का काढ़ा यदि आप बच्चों को देते हैं तो बच्चों के पेट के पेट में जो कीड़े हो जाते हैं, पेट के कीड़े भी खत्म हो जाते हैं। साथ ही इसकी पत्तियों को थोड़ा पानी में उबालकर कुल्ला करने से, उस पानी से कुल्ला करने से दांतों का दर्द, मसूड़ों का दर्द, मसूड़ों से खून आने की जो परेशानी होती है वह सब कुछ दूर होती है। और साथ ही साथ दोस्तों इसका काढ़ा पीने से पीलिया, जिसे हम जॉन्डिस कहते हैं, उसमें भी बहुत ज़्यादा ये लाभकारी है दोस्तों। इसकी पत्तियों को पानी में उबाल लेकर आप स्किन के इन्फेक्शन में भी लगाएंगे तो भी स्किन इन्फेक्शन भी दूर होता है।
तो ये है चिरचिटा का पौधा, आप देख सकते हैं, मैं भी इसे लेकर आई हूँ। मैंने सोचा चलिए आपके साथ ये जानकारी शेयर करूँ कि ये इतना उपयोगी है। आयुर्वेद में तो इसका बहुत ज़्यादा महत्व है दोस्तों, और जो मॉडर्न साइंस भी इसके एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण को मानता है। सर्दी जुकाम को दूर करता है दोस्तों। यदि इसकी पत्तियों का रस आधा चम्मच भी दे दिया जाए तो सर्दी जुकाम की समस्या दूर होती है। और घाव, अगर कोई बड़ा से बड़ा घाव भी हो जाता है दोस्तों, घाव में भी इसकी पत्तियों का रस अगर लगा लिया जाए तो घाव बहुत ही जल्दी भर जाता है। पेट के कीड़ों को ख़त्म करने के लिए भी इसकी पत्तियों का काढ़ा या रस बच्चों को दें तो तेज़ी से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। बहुत सी जगह पर तो इसे खाया जाता है, गाँवों में तो इसकी सब्जी बनाकर खाई जाती है दोस्तों, और इसका, इसकी बहुत ज़्यादा औषधि प्रॉपर्टी है। बहुत से बीमारियों से हम बच सकते हैं यदि हम इसको अपने घर पर लगाएं। तो आप भी इस चिरचिटा के पौधे को ज़रूर लगाएं दोस्तों। इसका दूसरा नाम है अपामार्ग कहा जाता है, लटजीरा, सिकरी नाम से भी इसे जाना जाता है। तो आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर लगाएं। बहुत ही अच्छा औषधि गुणों वाला ये पौधा है, बहुत ज़्यादा इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। इसकी पत्ती, इसके बीजों को सुखाकर आप चूर्ण बनाकर भी रख सकते हैं कहीं अगर आपको ये पौधा मिल जाए। वैसे आप इसे ध्यान से देख लें, हो सकता है आपके घर के आसपास यह लगा हो, तो इसका भरपूर प्रयोग करें दोस्तों, बहुत ही फायदेमंद है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी? यदि चिरचिटा प्लांट के बारे में ये जो मैंने छोटी सी जानकारी आपके साथ शेयर की है दोस्तों, यदि अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, और अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching my video.